Hey guys, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं जैन मटर पकौड़े की रेसिपी। इसे हमने काफ़ी इजी वे में बनाया है और इसमें काफ़ी कम Ingredients की आपको ज़रूरत पड़ेगी। इस मटर के सीज़न में आप ये मटर पकौड़ा बना के ज़रूर सर्व कीजिए। आप इसे अपने कोई भी फेवरेट डिप के साथ इसे सर्व कर सकते हो या फिर गर्मा गर्म चाय के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आप अगर हमारे channel पे पहली बार आए हैं तो हमारे channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सी जार, उसमें हम ऐड करेंगे 1 कप ग्रीन पीस। तो इसे हमने एक बार अच्छे से वॉश कर दिया था और फिर इसे हम ऐड करेंगे हमारे जार में। साथ ही में हम ऐड करेंगे 2 ग्रीन चिलीज। आपको जितना तीखा पसंद हो उतनी ग्रीन चिली आप इसमें ऐड कर सकते हो। अब इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर देंगे। बिना पानी ऐड किए इसे हमें अच्छे से ग्राइंड करना है। तो इसे हमने 1 से 2 मिनट के लिए ग्राइंड किया है और हमारा ये मटर और ग्रीन चिली काफ़ी अच्छे से ग्राइंड हो चुके हैं। तो इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे एक बाउल में। अब इसी मटर से हम बनाएंगे पकोड़े। तो इसके लिए हम ऐड कर रहे हैं हाफ कप बेसन यानी gram flour. साथ ही में हम ऐड करेंगे 1/3 कप सूजी। यहाँ हम नॉर्मल सूजी ही यूज़ कर रहे हैं। 1/3 कप rice flour यानी चावल का आटा। साथ ही में हम ऐड करेंगे हाफ कप चॉप्ड किया हुआ coriander leaf जिसे हमने वॉश कर दिया था। फिर हम ऐड करेंगे Pinch of hing. Salt आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो। 1/4 टीस्पून अजवाइन, ये डाइजेशन में हेल्प करेगा इसीलिए हमने इसमें ऐड किया है। और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे स्पून की हेल्प से और ये अच्छे से मिक्स हो जाए फिर हम इसे अपने हाथों की हेल्प से अच्छे से बाइंड करते हुए मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं पानी। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक साथ में हम सारा पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हमने इसमें सूजी और rice flour ऐड किया है, इसी रीज़न से हमारे matarkepakode काफ़ी क्रिस्पी बन के रेडी होंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हम 1 से 2 मिनट के लिए। फिर हम इसे कवर करके रेस्ट करने के लिए रखेंगे 15 मिनट्स के लिए। तो इस बैटर में हमने ऑन टोटल 3/4 कप जितना पानी यूज़ किया है। अब इसे हम कवर करके रेस्ट करने के लिए रखेंगे और 15 मिनट्स के बाद इसे हम फिर से एक बार स्पून के हेल्प से 1 से 2 मिनट के लिए मिक्स करेंगे। और आप देख सकते हो इस वक्त हमारा ये बैटर काफ़ी थिक है। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं lemon juice. तो 1 टीस्पून जितना हमने इसमें lemon juice ऐड किया है और इसे 1 से 2 मिनट के लिए हम इसी तरीके से मिक्स करते हुए स्पून की हेल्प से मिक्स करेंगे, जिससे हमारा ये बैटर काफ़ी सॉफ्ट हो जाएगा और हमारा ये बैटर बन के रेडी है। साइड में हमने एक कढ़ाई में ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम लेंगे हमारा ये बैटर और इसके अंदर हम ऐड करेंगे 3 टीस्पून जितना hot oil. जो ऑयल हम गरम करने के लिए रखे हैं बस वही ऑयल हमें इसमें ऐड करना है। Hot oil ऐड करने से हमारी ये क्रिस्पी matarkepakode अंदर से काफ़ी अच्छे सॉफ्ट होते हैं। ऑयल को अच्छे से मिक्स कर देंगे हमारे बैटर के साथ और जिस कढ़ाई में हमने ऑयल गरम करने के लिए रखा था, ये काफ़ी अच्छे से गर्म हो गया है। तो इसमें हम निकाल देंगे हमारे ये पकोड़े। तो ये पकोड़े काफ़ी सॉफ्ट बन के रेडी होते हैं और बाहर से ये काफ़ी अच्छे क्रिस्पी बन के रेडी होते हैं। इसे हम लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे एक से दो मिनट के लिए और इसे टर्न करके नेक्स्ट साइड से भी हम अच्छे से फ्राई कर देंगे। इन्हें हमें लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है जब तक इनका कलर गोल्डन ब्राउन कलर का ना हो जाए। हमारे मटर के पकोड़े अंदर से काफ़ी सॉफ्ट बन के रेडी होंगे क्योंकि इसमें हमने hot oil ऐड किया था। और जो इनका आउटर कवर है वो भी काफ़ी क्रिस्पी बन के रेडी होगा क्योंकि इस बैटर में हमने सूजी ऐड किया था। और थ्री टू फोर मिनट्स के बाद में हमारी मटर के पकोड़े बन के रेडी है। आप इनका आउटर कवर देख सकते हो, काफ़ी क्रिस्पी बन के रेडी हुए हैं और इनका कलर भी काफ़ी अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है। इसे हम निकाल देंगे टिश्यू पेपर पे ताकि इनका जो एक्सेस ऑयल है वो निकल जाए। और इसी तरीके से हमने और भी मटर के पकौड़े बना के रेडी किया है। आप इन्हें स्मॉल साइज़ या फिर बिग साइज़ में भी बना के सर्व कर सकते हो। इसे आप सर्व कीजिए ग्रीन चटनी, केचप या मीठी चटनी के साथ, या फिर आप इसे गर्मा गर्म चाय के साथ भी सर्व कर सकते हो। आप इस मटर के सीज़न में इस मटर के पकौड़े को बना के ज़रूर सर्व कीजिए और I am sure आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी एंड सेफ कुकिंग।